Assalamu alaikum my dear students, today we will learn maths, chapter number 11, money आज हम question number 5 करेंगे, divide A, divide division तो आपको आते ही है, पर सिर्फ ये एक बार ऐसे समझाने के लिए रुपीज 30 divided by 5, उसको पहले set करना है ऐसे, 5 divided by, sorry, 30 divided by 5 5 is the 30, answer is 6 रुपीज B, रुपीज 56 divided by 4, 4 यहां से start करना है, 4 बन्जा 4 5 में से 4 कट करोगे, तो answer आएगा 1, 6 को नीचे उतार दिया, 16 4 के table में 16 कब आता है, 4 फोर्जा 16, तो 4 फोर्जा 16, 16 में से 16 कट करोगे, तो answer आएगा 14 sorry, 00, और answer है, रुपीज 14 C, रुपीज 96 divided by 8 8 फोर्जा 8, 9 में से 8 कट करोगे, तो answer आएगा 1, 6 को नीचे उतार दिया है, 16 8 के table में 16 कब आता है, 8 फोर्जा 16, 8 फोर्जा 16, 16 में से 16 कट करोगे, तो answer आएगा 0, 0 so, overall answer है, हमारा caution है, answer रुपीज 12, understood ऐसे आपको पूरा जो है, question, question number 5, आई तक वो आपको खुद से complete करना है, division के सम है, वो आपको आते हैं, और ये तो बहुत ही easy division है now, question number 6, solve this word problem, ये जो word problem है, वो हमको solve करनी है abdul spent rupees 38.50 at the fair, his sister spent rupees 12.25 less than him, how much did his sister spend, means abdul जो है, उसने 38.50 उसने fair में spend किया, उसकी sister है, उसने 12.25 less than him, उससे 12.25 रुपे जो है, वो उससे कम spend किये, तो अपने को क्या करने का, abdul के पैसों में से, जो उसकी sister के पैसे cut करने का, और जो answer आएगा, वो उसकी sister ने उत्ते पैसे spent किये, होगे abdul spent rupees 38.50, और his sister, his sister ने किते less किये है, 12.25, अभी 0 में से 5 कट नहीं हो सकता, तो आगे से हमको carry करना है, 5 के पासे, 5 से carry किया, तो 5 को cut करके, 5 का before number 4, और जो है, यहाँ पे 10, 10 में से 5 कट करोगे तो 5, 4 में से 2 कट करोगे तो 2, point का point ऐसे का ऐसा, 8 में से 2 कट करोगे तो 6, और 3 में से 1, 2, answer is, his sister spent rupees 26.25, 5, question number B and C, do it by yourself, and question number 7, जो है, application in your real life, उसमें जो है, subtraction, जो हमने पहले के, subtraction, addition, multiplication and division, वो 4 का, जो है, वो mix-up है, तो आपको खुद से करनी है, मैंने आपको 4 के 4 सिखा दे, addition, subtraction, multiplication and division, जो point में आते वो वाले भी सिख गए हो आप लोग, understood, so आपको remind करना है, और question number 7, वो आपको खुद से करना है, और मैंने जब PDF आपको send करें कि उसमें से आपको देखने लेना है, कि आपने सही किया है, कि गलत किया है, और गलत किया है, तो कहां पे गलत किया है, और क्यों ग रहमतुलाही वबरकातु